नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Current News और मैं हूँ आपके साथ साक्षी आज फिर एक नई कहानी लेकर आपके वीच तो ये कहानी है एक चिडिया की एक चिडिया जो बहुत उचा उड़ती थी हमेशा चहकती रहती थी कभी इस टहनी पर, कभी इस टहनी पर उड़ती रहती थी फुदक्ती रहती थी पर उसके एक आदत थी वो खुश हो, चाए वो दुखी हो वो हमेशा पत्थर इखटा करती थी अपनी पोटली में पत्थर इखटा करके लाती थी जो पत्थर अच्छा होता था उसे देखकर खुश हो जाती थी और जो पत्थर अच्छा नहीं होता था उसे देखकर दुखी हो जाती थी फिर एक दिन उसके पोटली भारी होने लगे वो पथरे खट्टे करके लाती थी रोज और पथर खट्टी करती थी और उसके पोटली भारी हो गई उसे ऐसा लगा कि मैं उड़ नहीं पा रही हूँ और दिन बीद गए अब तो वो चल भी नहीं पा रही थी ना वो अपने लिए खाना पानी कुछ भी नहीं ला पा रही थी और एक दिन अपने ही उसी पत्थर के पोटली के नीचे आकर वो मर गई ऐसे ही हम हैं हम अपने पास के बातों को डबाय बैठे होते अपने पोटली में रखे बैठे होते recommends और अपने present अपने future को enjoy ही नहीं कर पाते तो अपने उन बातों को भूल जाए और अपने अभी के मुमेंट्स को इंजोई करे और एक बात को हमेशा ध्यान रखे Yesterday is a history, tomorrow is a mystery and today is a gift That's why it is called present Thank you आपने खिए और प्यान रखे